स्टॉक का एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में और देखेंगे सेल में हम लोग को फ्यूचर में क्या मोमेंटम देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे और रेजिस्टेंस कहाँ पे। स्टॉक पे हम लोग को क्लोजिंग देखने मिला है जो कि वन हंड्रेड इलेवन रुपीज़ थर्टी पैसा का क्लोजिंग आया। स्टॉक ने एक अच्छा खासा हम लोग को प्रीवियसली एक मोमेंटम दिखाया जो कि सात आठ वीक से एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ हम लोग को टारगेट देखने मिला है, जो कि लगभग एटी रुपीज़ के पास से स्टॉक में मोमेंटम होना चालू हुआ था। अभी स्टॉक फाइनली एक सौ ग्यारह रुपये के पास में ट्रेड कर रहा है और लगभग स्टॉक ट्रेड कर रहा है अपने रेजिस्टेंस के पास, जो कि स्टॉक का एक सौ दस रुपये का एक रेजिस्टेंस लेवल भी है। तो क्या स्टॉक में हम लोग को यहाँ से एक फॉल नीचे की तरफ देखने मिल सकता है, क्योंकि प्रीवियसली देखेंगे तो एक सौ दस रुपये ग्यारह रुपये के पास से स्टॉक ने एक नीचे की तरफ लगभग हम लोग को सत्तर से लेकर पैंसठ रुपये तक का नीचे की तरफ फॉल दिखा है। अभी फिर से स्टॉक ट्राई कर रहा है हंड्रेड रुपीज़ लगभग एक सौ दस रुपये के ऊपर क्लोजिंग करने का। तो स्टॉक में अगर यहाँ से हम लोग को नीचे की तरफ थोड़ा अगर गिरावट देखने मिलता है, जो कि लगभग हंड्रेड रुपीज़ लेवल से लेकर लगभग नाइन्टी रुपीज़ तक का, तो अगर किसी ने क्वांटिटी ऐड कर रखा है तो और आप लोग क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक का फंडामेंटल बहुत सही है। नीचे की तरफ हम लोग का स्टॉप लॉस क्या रहेगा, नीचे की तरफ स्टॉप लॉस रहेगा लगभग नाइन्टी रुपीज़ के नीचे, क्योंकि अगर स्टॉक यहाँ से नाइन्टी रुपीज़ के नीचे अगर निकलना चालू करता है तो हम लोग को नीचे की तरफ से एक तेजी से नीचे की तरफ फॉल देखने मिल सकता है। लेकिन जब तक स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर इनफैक्ट ट्रेड कर रहा है, स्टॉक में कुछ खास डरने वाली बात नहीं है। स्टॉक में थोड़ा बहुत नीचे की तरफ अगर फॉल देखने मिलता है तो आप लोग और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। फ्यूचर में हम लोग को टारगेट क्या देखने मिल सकता है, स्टॉक में हम लोग का पहला टारगेट होगा अगर स्टॉक एक बार लगभग एक सौ पंद्रह रुपये के ऊपर अगर सस्टेन कर दे, जो कि डेली चार्ट या फिर वीकली चार्ट पे जब भी तीन चार डे या फिर दो तीन वीक लगभग ऊपर के लेवल पे सस्टेन करे तो ऊपर की तरफ हम लोग का शॉर्ट टर्म का टारगेट होगा लगभग वन फिफ्टी रुपीज़ तक का सेल में, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में लगभग हम लोग को टू हंड्रेड से लेकर टू फिफ्टी रुपीज़ तक का भी टारगेट देखने मिल सकता है सेल में। तो किसी ने इन्वेस्ट किया तक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ आ, काम करें फॉर the target of two hundred से लेकर टू फिफ्टी रुपीज़। ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको कोई दूसरा स्टॉक का एनालिसिस करवा तो नीचे स्टॉक का नाम कमेंट करें।